गुड मॉर्निंग बच्चों पिछली क्लास में हम लोगोंने सेवन लेशन सेवन हम लोगोंने कम्प्लीट कर लिया था आज हम लोग लेशन एट आर्टिकल्स पढ़ेंगे सारे बच्चे अपनी बुक में ग्रामर की बुक में पेज नंबर 6161 पेज नंबर 6161 लेसन एट आर्टिकल्स पढ़ने से पहले हम लोगी जाने कि वावल्स जो होते हैं वो होते हैं 5 ए ए ए ए आई ओ यू फाइब वावल्स होते हैं ठीक है ना और बाकी जितने होते हैं 21 लैटर्स होते हैं वो कॉंसोनेट होते हैं तो जैसे आब अगर माल लो जैसे यहाँ पर वर्ड्स दिये गए हैं है ना जो जैसे मिल्क M से शुरू हो रहा है यह कॉंसोनेंट साउंड है यह एग यह वाबल साउंड है ठीक है जो आर्टिकल्स होते हैं वो होते हैं तीन A, N और The A उन वर्ड्स के पहले लगाये जाते हैं उन नाउंस के पहले लगाये जाते हैं जो जो कॉंसोनेंट से शुरू होते हैं और जो वोवल से शुरू होते हैं उनके पहले एन लगाते हैं और एक कोई specific जो one अपने एक तरह का एक ही चीज हो उसके लिए हम लोग the का इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले हम लोग copy का काम करते हैं फिर हम लोग exercise का काम करेंगे सारे बच्चे अपनी copy open कर लेंगे उपर लिखेंगे lesson eight articles question number one what are articles what are articles answer the words a and and a and and the are called articles the words a and and the or the मतलब कौन कौन से articles है एक ये ए है एन है और ये द है आर called articles for example a card देखो c ये किसे consonant से शुरू हो रहा है ये word a word तो उसके पहले क्या लगा है a लगा है apple ये a से शुरू हो रहा है तो उसके पहले n लगा है ताज महल ये अपनी तरह का एक है उसके पहले हमने द लगाया है न एकाल एन एपल द ताज महल ठीक चब अब हम लोग exercise करते हैं इसको नोट कर लिया आपने अब हम लोग exercise करेंगे exercise में सबसे पहले हमें underline the word that begin with vowel sound and circle the word that begin with consonant जो consonant से शुरू हो रहे हैं उनको circle करना है और जो vowel से शुरू है उनको underline करना है जैसे people तो ये consonant से है तो इसको अमे circle कर देना है X ये A से शुरू हो रहा है vowel sound है shoe consonant sound से अंब्रेला vowel है arrow vowel sound से शुरू हो रहा है owl thing consonant वाला है arrow plane queen paper करिए note करिए फिर चले हम लोग आगे बढ़ते हैं अब हमें circle करने है articles को इस poem है what do I love? I love a book देखो ये A this is the article है na that's bright and funny I love an egg okay that's light and runny I love an apple okay that's juicy and red I love to sleep in a soft warm bed ठीक ये हमने किया अब देखो यहां पर circle the correct article to use in the following cases अब देखो ostrich O से शुरू है ये बावल साउंड है तो इसके पहले हम लोग O लगाएंगे ठीक है owl ये भी O से शुरू है बावल साउंड है तो N लगेगा monkey ये consonant sound है तो A लगेगा ant यहां पर N लगेगा horse यहां पर A लगेगा loin यहां पर A लगेगा tiger इसमें भी A लगेगा elephant इसमें N लगेगा और dog इसमें A लगेगा ठीक चले, choose the correct article and fill in the blanks I have बताओ क्या होगा सोचो I have N क्योंकि यह apple है यहां पर N होगा ठीक सिमी एट A mango यहां पर A होगा A The socks are lying on the ground Do you have an umbrella देखो यह wobble sound से शुरू हो रहा है ठीक है और देखो यह earth earth अपने आपने एक है तो इसके पहले दो लगेगा The earth is a planet The children are playing with a ball He got a toy car for his birthday A pilot flies an aeroplane A aeroplane A से शुरू हो रहा है This is the wobble sound अब देखो Color the fruit in the basket Write down the name of the fruit अब इसमें लिखना है अब देखो जगर A से शुरू हो रहा है तो यह banana देखो B A N A N A banana यह mango है A mango यह apple है यह apple हो गया यह orange है O R A N G E यह पर N में लगाएंगे यह watermelon है और इनको आप color करेंगे यह आपका काम है लिखना भी आपका काम है यह color भी काम करेंगे यू और यू और पार्टनर विल चूज आइदर पिक्चर A और पिक्चर B यू दम काम करेंगे यू रहाएं जापके यू अ और फिक्चर A भी अब देखो यह पर पिक्चर A बेच्चर B यहां पर पिक्चर A भी यह अपका tip आनीज आपके दोनों काम करने है यह अ जैसे यह वुत यह गरल है तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ए गरल ठीक यह डॉग है तो ए डॉग हो गया आप देखो यह बॉल है तो अ बॉल फिर यह मंकी है मंकी है ना तो अ मंकी यह पैंसिल है अ पैंसिल यह बलून है बलून बी ए डवल ल डवल ओ बलून अब देखो यह एपल है तो यहाँ पर एपल आइस क्रीम आइस क्रीम आप देखो यह आउल है एन आउल फिर यह एलिफेंट है एन एलिफेंट ठीक फिर यह ओरेंज है और यह तो एग है ठीक लिख ली जेस को अब देखो यह तुम्ही करना है क्वेशन क्या कह रहा है अब देखो अपने घर में देखो अब तुम अपने घर में देखो और सुचो क्या है तुम्हारे घर में लिखोगे तुम यहाँ पर टेबल चेर फ्रेज बेट शेट ठीक है ग्लास प्लेट और जो एन वाला आइटम है वो अपने इसमें लिख सकते हो जो जो बावल साउट से यूरू होते होंगे तब तुम्हारे घर में जो भी चीज हो उसको आप यहाँ पर N वाले में लिखेंगे यहाँ पर A वाले में यहाँ का अपना का ठीक है बिटा यह चाप्टर कम्प्रीट हो गया हम लोग नेक्स क्लास पर पर नए चाप्टर के साथ मिलेंगे पर तब तक के लिए बाई